प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे राज्य के स्वरूप का पांचवा सिद्धांत, उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत या परिप्रेक्ष्य। अर्थात राज्य के स्वरूप का हम जो पांचवा सिद्धांत ले रहे हैं, उस पांचवें सिद्धांत में इसका तीसरा पार्ट ले रहे हैं आज हम। क्या? उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य सिद्धांत या दृष्टिकोण, इसका तीसरा पार्ट ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत या परिप्रेक्ष्य या दृष्टिकोण के जो प्रमुख प्रवर्तक या समर्थक हैं वो चार हैं। कौन कौन है? जैसे कि मैंने नाम भी नोट किया, प्रवर्तक John Locke, Adam Smith, Jeremy Bentham, Herbert Spencer. तो बेटा मैंने फर्स्ट पार्ट में, प्रथम पार्ट में जॉन लॉक की बात समझाइए, दूसरे पार्ट में एडम स्मिथ की बात समझाइए, और आज हम जेरेमी बेंथम के विचार लेंगे। अर्थात वास्तव में जेरेमी बेंथम के वो कौन से विचार हैं जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि जेरेमी बेंथम उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत के समर्थक थे। हमको ये बात समझनी है इसमें। और मैंने आपको बता दिया था कि हम उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत या परिप्रेक्ष्य के ऊपर चार लेक्चर अपलोड करेंगे। आज इसका तीसरा पार्ट है और कल इसका चौथा पार्ट होगा जिसमें हम हर्बर्ट स्पेंसर के विचारों की बात करेंगे। तो पुराने से प्यारे विद्यार्थियों, हम जेरेमी बेंथम के विचारों को समझाएं उससे पहले प्रतिदिन जो मैं एक लेक्चर मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूं उसकी जानकारी सूचना आपको प्राप्त हो सके, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूँ आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much, thank you very much. Dear students, जिन विद्यार्थियों को हमारे चैनल की जानकारी है उनका ये परम दायित्व है कि अन्य विद्यार्थियों को भी हमारे चैनल के बारे में अवगत करवाएं। मुझे उम्मीद है विद्यार्थी मेरे इस वाक्य की कदर करेंगे। Thank you very much. उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य ये राज्य के स्वरूप का पांचवा सिद्धांत है और पांचवें सिद्धांत का ये तीसरा भाग ले रहे हैं, तीसरा पार्ट ले रहे हैं, जिसमें हम आज हम जेरेमी बेंथम के विचार की चर्चा करेंगे जो कि उपयोगितावाद के जनक कहलाते हैं। ठीक है बेटा, जैसे जो जॉन लॉक के उदारवाद के जनक हैं, एडम स्मिथ अर्थशास्त्र के जनक हैं, जेरेमी बेंथम उपयोगितावाद के जनक हैं और हर्बर्ट स्पेंसर ने राज्य का सावयव सिद्धांत व्यवस्थित और क्रमबद्ध रूप में दिया है। तो चारों के बारे में ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने आपको बताए हैं, किसी न किसी रूप में एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत परिप्रेक्ष्य दृष्टिकोण की। देखो इनको परिप्रेक्ष्य भी कह सकते हैं, सिद्धांत भी कह सकते हैं, दृष्टिकोण भी कह सकते हैं, तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अब उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य को हम समझें उससे पहले इसकी पृष्ठभूमि तैयार करनी होगी। पृष्ठभूमि के लिए मैंने यहाँ डायग्राम बना रखा है, ये डायग्राम समझें उसके बाद में सारी बातें स्पष्ट हो जाएंगी। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि चाहे पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के इतिहास का अध्ययन करें या हम भारत के राजनीतिक चिंतन का इतिहास का अध्ययन करें, भारत के राजनीतिक चिंतन के इतिहास का अध्ययन करें, भाई राज्य की प्रकृति, राज्य के कार्यों, राज्य के लक्ष्य, व्यक्ति और राज्य के संबंधों के बारे में विभिन्न सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं। मतलब अलग-अलग सिद्धांतों में अलग-अलग बातें बताई गई हैं कि राज्य की क्या प्रकृति होगी, राज्य के क्या कार्य होंगे, क्या राज्य के उद्देश्य होंगे, व्यक्ति और राज्य के क्या संबंध होंगे। तो इन्हीं बातों को समझने के लिए लगभग पंद्रह सिद्धांत मैं आपको समझाऊंगा, जिससे कि आप राज्य के स्वरूप को आसानी से समझ सकें। क्योंकि उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य की बात आती है, चाहे जॉन लॉक हो, एडम स्मिथ हो, बेंथम या हर्बर्ट स्पेंसर हो, ये चारों ही वास्तविक रूप में राज्य को साधन मानते हैं जबकि व्यक्ति को साध्य मानते हैं, ध्यान रखना है। और ये चारों ही इस बात के समर्थन में है कि राज्य को कम से कम आर्थिक गतिविधि में हस्तक्षेप करना चाहिए। अर्थात ये चारों ही विद्वान वास्तविक रूप में, जैसा कि मैंने यहाँ लास्ट में लिखा भी है कि ये अहस्तक्षेप की नीति और व्यक्तिवाद का समर्थन करते हैं चारों के चारों विद्वान। तो इसका मतलब स्पष्ट हो गया है कि ये जो उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत है, यह व्यक्ति की स्वतंत्रता को केंद्र बिंदु मानता है कि व्यक्ति को ज़्यादा से ज़्यादा स्वतंत्रता प्रदान की जाए, अर्थात उसके कार्यों में अनावश्यक रूप में राज्य शासन सरकार हस्तक्षेप नहीं करे। इस पर ये चारों की सहमति है। पर मैं आपको क्रमबद्ध रूप में इन चारों के बारे में अलग-अलग विचार बताए हैं। जॉन लॉक के विचार भी मैंने प्रथम पार्ट में अपलोड कर दिए हैं, दूसरे में एडम स्मिथ और तीसरा आज हम जेरेमी बेंथम के विचार ले रहे हैं। जेरेमी बेंथम के विचारों में उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत छुपा हुआ है, ये बात आपको समझनी है। तो सबसे पहले डायग्राम समझें राजनीतिक चिंतन के इतिहास में। अब चाहे वह राजनीतिक चिंतन का इतिहास पश्चिमी राजनीतिक चिंतन का इतिहास हो, आप प्लेटो से शुरू कर सकते हैं क्योंकि प्लेटो को राजनीतिक दर्शन का जनक माना जाता है। हालांकि प्लेटो की जो गुरु थी सुकरात, सुकरात ने भी काफी कुछ बातें कही थी, परंतु फिर भी राजनीतिक दर्शन का जो जनक है वह प्लेटो को माना जाता है। राजनीतिक विज्ञान का जो जनक है वो अरस्तु को माना जाता है। प्लेटो की विश्व प्रसिद्ध पुस्तक रिपब्लिक है, जबकि अरस्तु की जो विश्व प्रसिद्ध पुस्तक है पॉलिटिक्स है। बेटा वैसे पुस्तकें बहुत है, क्योंकि मैंने पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के इतिहास पर अलग से भी लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो राजनीतिक चिंतन के इतिहास में राज्य की प्रकृति, कार्यों तथा व्यक्ति और राज्य के संबंध में विभिन्न सिद्धांत प्रस्तुत किए गए हैं। मतलब जब हम संपूर्ण राजनीतिक चिंतन के इतिहास का अध्ययन करते हैं तो राज्य की प्रकृति, कार्यों तथा व्यक्ति और राज्य के संबंध में विभिन्न सिद्धांत प्रस्तुत किए गए हैं। जैसा कि जो हमारा ये पांचवा सिद्धांत चल रहा है, इससे पहले भी चार सिद्धांत मैं समझा चुका हूँ और इससे आगे दस सिद्धांत मुझे और समझाने हैं। तो राज्य की प्रकृति, कार्यों तथा व्यक्ति और राज्य के संबंध के बारे में लगभग पंद्रह सिद्धांत प्रचलित हैं। पंद्रह के पंद्रह सिद्धांत मैं आपको समझाऊंगा। अभी ये आपका पांचवा सिद्धांत चल रहा है। मतलब राज्य की प्रकृति के बारे में क्या कहते हैं, कार्यों के बारे में क्या कहते हैं, लक्ष्य उद्देश्य के बारे में क्या कहते हैं और व्यक्ति और राज्य का क्या संबंध होगा इसके बारे में ये सिद्धांत क्या कहते हैं, इसके ऊपर हमें चर्चा करनी है। तो ध्यान दे बेटा, यहाँ फिर मैंने लिखा है कि राज्य की प्रकृति से जुड़े विविध परिप्रेक्ष्य भी इनको कह सकते हैं। मतलब जो ये राज्य के स्वरूप के विभिन्न सिद्धांत हैं, हैं जिनके अंतर्गत राज्य की प्रकृति, कार्यों तथा व्यक्ति और राज्य के संबंधों के बारे में बताया जाता है, तो इनको वास्तविक रूप में राज्य की प्रकृति से जुड़े विविध परिप्रेक्ष्य भी कह सकते हैं। जैसा कि मैंने लिखा भी, उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य, इनको सिद्धांत भी कह सकते हैं, परिप्रेक्ष्य भी कह सकते हैं, दृष्टिकोण भी कह सकते हैं, दृष्टि बिंदु भी कह सकते हैं, उपागम भी कह सकते हैं। क्या उपागम भी कह सकते हैं। अब चूंकि अगर हम राजनीति विज्ञान की गंभीरता में जाएंगे तो बेटा ध्यान रखिए, यहाँ सिद्धांत में, परिप्रेक्ष्य में, उपागम में, दृष्टिकोण में अंतर पाया जाता है। लेकिन चूंकि यहाँ हम पर्यायवाची रूप में इनका प्रयोग कर रहे हैं, ये बात अवश्य आपको ध्यान में रखनी है। यदि राजनीति विज्ञान को आप बहुत ही गहराई से समझना चाहते हैं तो इनमें सूक्ष्म अंतर भी पाया जाता है, पर चूंकि हमें तो राज्य के स्वरूप को समझना है यहाँ। आप ध्यान दें बेटा, मैंने यहाँ लिखा है क्या कि जो राज्य के स्वरूप का उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत या परिप्रेक्ष्य है, ये बेटा राज्य के स्वरूप का जो यंत्रीय सिद्धांत है, यंत्रीय सिद्धांत का परिणाम है। चूंकि राज्य का यंत्रीय सिद्धांत राज्य की तुलना मशीन से करता है और मशीनों का आविष्कार मनुष्यों ने अपने लाभ और उपयोगिता के लिए किया है। इसी प्रकार से यंत्रीय सिद्धांत ये कह रहा है कि राज्य का निर्माण भी मनुष्यों ने अपने लाभ और उपयोगिता के लिए किया है, ये यंत्रीय सिद्धांत कहता है। और यंत्रीय सिद्धांत का ही परिणाम उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत है, जो ये कहता है कि राज्य का निर्माण व्यक्तियों ने अपने लाभ, उपयोगिता और हित के लिए किया है, इसलिए राज्य अपने आप में एक साधन है जबकि व्यक्ति साध्य है। अर्थात राज्य का निर्माण मनुष्यों ने अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए किया है, अर्थात मनुष्यों ने अपनी आवश्यकता की पूर्ति का एक साधन माना है। किसको? राज्य को। कौन कहता है? उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य भी ये बात कहता है और यंत्रीय सिद्धांत भी ये बात कहता है। इसलिए ये दोनों ही वास्तविक रूप में व्यक्ति को साध्य मानते हैं जबकि राज्य को साधन मानते हैं। महत्वपूर्ण बात है, नोट करनी है। आगे मैंने लिखा है राज्य का निर्माण सब व्यक्तियों ने मिलकर सबके व्यक्तिगत लाभ के उद्देश्य से किया है। मतलब उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य ये कहता है कि राज्य का निर्माण सब व्यक्ति ने मिलकर सबके व्यक्तिगत लाभ के उद्देश्य से किया है। मतलब राज्य का निर्माण लोगों ने मिलकर के किया है, किस लिए किया है? अपने लाभ के लिए, उपयोगिता के लिए, हित के लिए। अब अपने लाभ के लिए, उपयोगिता के लिए, हित के लिए किया है, तो इसका मतलब ये होगा कि वास्तविक रूप में ये यंत्रीय सिद्धांत का ही परिणाम है। क्योंकि यंत्रीय सिद्धांत राज्य की तुलना मशीन से करता है, मशीनों का निर्माण आविष्कार अपने लाभ के लिए लोगों ने किया है, इसलिए राज्य का निर्माण भी यहाँ पर व्यक्तियों ने अपने लाभ के लिए ही किया है। अतः राज्य एक साधन और व्यक्ति उसका साध्य है। मतलब राज्य तो एक साधन है, किसका साधन है? मनुष्य की आवश्यकता की पूर्ति का एक साधन है। कौन कहता है ये बात? उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य कहता है। क्या कहता है कि राज्य तो मनुष्य की आवश्यकता की पूर्ति का एक साधन है, जबकि व्यक्ति उसका साध्य है। क्यों? क्योंकि व्यक्तियों ने, मनुष्यों ने अपने लाभ के लिए, उपयोगिता के लिए, हित के लिए राज्य का, सामाजिक संस्थाओं का निर्माण किया है। अब अगर सामाजिक संस्थाएं राज्य जनहित में कार्य नहीं करता है तो ऐसी स्थिति में यहाँ उन कानूनों को बदला जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है, लेकिन व्यक्ति का अहित किसी भी सूरत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस आधार पर मैं यह भी तर्क दे सकता हूं कि अगर समाज में कोई भी ऐसी प्रथा, परंपरा, रीति रिवाज मौजूद है जिससे कि व्यक्ति का अहित हो रहा है और व्यक्ति उपकरण बन रहा है, साधन बन रहा है, तो ऐसे रीति रिवाज, परंपरा, प्रथा का भी विरोध किया जाना चाहिए। इस आधार पर मैं तर्क दे सकता हूं कि आज भारत के अंतर्गत मृत्यु भोज और दहेज प्रथा मौजूद है, जबकि ये दोनों ही ऐसी प्रथाएं हैं जिनके अंतर्गत व्यक्ति को वास्तविक रूप में साधन बना दिया जाता है, जबकि व्यक्ति तो अपने आप में साध्य है, ये किसी का साधन नहीं है। जरा गौर कीजिएगा, ये बहुत गंभीर मैंने आपको संकेत दिया है, ध्यान रखेंगे। इसको मैं आगे बढ़ाना चाहता हूं, लेकिन चूंकि लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए इसको मैं यहीं विराम देता हूं। बेटा ध्यान दें, व्यक्ति उसका साध्य होगा। क्लियर? तो मतलब उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत राज्य को एक साधन माना जाता है और व्यक्ति को एक साध्य माना जाता है। ये बात क्लियर हो जानी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अब बेटा इसमें एक बात और ध्यान रखनी है कि जो उदारवाद है, उदारवाद भी दो भागों में बढ़ जाता है, नकारात्मक उदारवाद, सकारात्मक उदारवाद। नकारात्मक उदारवाद ये कहता है कि आर्थिक गतिविधियों में राज्य को हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, जबकि सकारात्मक उदारवाद ये कहता है कि जनहित के लिए, जनता के कल्याण के लिए आर्थिक गतिविधियों में राज्य हस्तक्षेप कर सकता है। सिर्फ ये डिफरेंस है बस। बाकी उदारवाद के ऊपर मैंने काफी लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। इसके बाद में है इस दृष्टिकोण के अनुसार, अर्थात उदारवादी व्यक्तिवादी दृष्टिकोण या परिप्रेक्ष्य। देखो यहाँ मैं लिखा दृष्टिकोण, मैंने आपको पहले कहा है कि इसको आप दृष्टिकोण भी कह सकते हैं, हैं, परिप्रेक्ष्य भी कह सकते हैं, सिद्धांत भी कह सकते हैं, दृष्टि बिंदु भी कह सकते हैं। तो इसमें आपको घबराने की आवश्यकता नहीं कि सर ने जो परिप्रेक्ष्य लिख दिया, पीछे वाले जो लेक्चर है उसमें इन्होंने सिद्धांत लिखा है। नहीं नहीं नहीं, इनको परिप्रेक्ष्य भी कहा जा सकता है, सिद्धांत भी कह सकते हैं, दृष्टिकोण भी कह सकते हैं। दृष्टिकोण का मतलब होता है देखने का नजरिया। तो यहाँ पर राज्य को देखने का नजरिया क्या है, इसकी चर्चा कर रहे हैं हम। देखें अब इस दृष्टिकोण के अनुसार राज्य एक आवश्यक बुराई है, मतलब उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत या परिप्रेक्ष्य राज्य को एक आवश्यक बुराई मानता है। आवश्यक बुराई का मतलब यह है कि राज्य आवश्यक इसलिए है कि यह लोगों की जीवन और संपत्ति की रक्षा करता है, और बुराई इसलिए कि राज्य के द्वारा किसी न किसी रूप में हिंसा का प्रयोग किया जाता है, हिंसा की जाती है। है यस, आगे बढ़ते हैं। इसके अनुसार मतलब उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य के अनुसार मनुष्य एक विवेकशील प्राणी है, अर्थात ये सिद्धांत ये कहता है कि मनुष्य एक विवेकशील, तर्कशील, बुद्धिमान प्राणी है, इसलिए यह अपना हित स्वयं जानता है, अपने हित में निर्णय ले सकता है, इसलिए इनको स्वतंत्र छोड़ दिया जाना चाहिए। मतलब मनुष्य को स्वतंत्र छोड़ दिया जाए, राज्य के द्वारा इनके ऊपर अनावश्यक रूप में प्रतिबंध नहीं लगाए जाए। ऐसी स्थिति में चूंकि सभी मनुष्य विवेकशील हैं, इसलिए अपने हित में ही समझौता करेंगे। फिर मैंने लिखा जो अनुबंध करें, मतलब सभी व्यक्ति आपस में मिलकर के जो समझौता करें, संविदा करें, अनुबंध करें, तो जो अनुबंध करें उस अनुबंध में राज्य उनमें हस्तक्षेप नहीं करे। मतलब राज्य अनावश्यक रूप में इन समझौतों में, अनुबंध में, संविदा में जो है हस्तक्षेप नहीं करे। क्यों? क्योंकि सभी व्यक्तियों ने मिलकर के अपने अपने हित के लिए समझौता किया है, तो ये व्यक्ति बुद्धिमान विवेकशील है, इसलिए अपने हित में ही समझौता करेंगे। तो ऐसी स्थिति में राज्य उनके द्वारा किए गए समझौते में हस्तक्षेप नहीं करे। मतलब यहाँ विशेष कर ये कहा जा रहा है उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य के द्वारा कि राज्य को अनावश्यक रूप में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। लोगों ने अपने हित के लिए जो समझौता किया है उस समझौते में राज्य हस्तक्षेप ना करे। फिर मैंने लिखा निष्पक्ष निर्णेता की भूमिका निभानी चाहिए। मतलब उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य ये कहता है कि राज्य को अनावश्यक रूप में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए व्यक्तियों ने जो समझौता किया है, बल्कि राज्य तो एक निष्पक्ष निर्णेता की भूमिका निभाए। मतलब वो केवल ये देखे कि जो समझौते किए जा रहे हैं उन समझौतों का पालन किया जा रहा है या नहीं, बाकी वो अनावश्यक रूप में हस्तक्षेप नहीं करे। इसलिए उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य ये कहता है कि राज्य एक निष्पक्ष निर्णेता, एक निष्पक्ष एम्पायर, रेफरी की भूमिका निभानी चाहिए इसको बस। आगे, यदि सब लोग परस्पर व्यवहार करते समय अपने अपने हित का ध्यान रखेंगे तो इससे सामान्य हित की सिद्धि होगी। अब चूंकि सभी व्यक्ति विवेकशील है, अब सभी व्यक्ति विवेकशील हैं तो ये परस्पर व्यवहार करते समय अपने अपने हित को ध्यान में रखेंगे। मतलब जब ये समझौता करेंगे, अनुबंध करेंगे, संविदा करेंगे तो अपने अपने हित को ध्यान में रखेंगे। अब जब सब लोग अपने अपने हित को ध्यान में रखेंगे तो इससे सामान्य हित की सिद्धि होगी। क्या होगी? सामान्य हित की सिद्धि होगी। ये बात उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य कहना चाह रहा है। मतलब यहाँ चूंकि मनुष्य विवेकशील प्राणी है, इसलिए कहा जा रहा है कि राज्य को अनावश्यक रूप में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, मतलब हस्तक्षेप की नीति का पालन करना चाहिए। कौन कहता है? उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत या परिप्रेक्ष्य। अब उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य के जो प्रमुख प्रवर्तक या समर्थक विद्वान हैं वो है बेटा John Locke, Adam Smith, Jeremy Bentham, Herbert Spencer, जिसमें मैंने जॉन लॉक के बारे में आपको प्रथम पार्ट में समझा दिया है और एडम स्मिथ इसको भी दूसरे पार्ट में समझा दिया है। आज हम जेरेमी बेंथम तीसरे पार्ट में ले रहे हैं इसको। उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य के ऊपर भी मैं चार लेक्चर अपलोड कर रहा हूँ, तो आज तीसरा इसका पार्ट ले रहे हैं हम। जॉन लॉक जो कि उदारवाद के जनक है, एडम स्मिथ जो कि अर्थशास्त्र के जनक है, जेरेमी बेंथम जो कि उपयुक्तवाद के जनक हैं, और इसके बाद में चौथा जो इसका पार्ट होगा वो हर्बर्ट स्पेंसर का लेंगे, जिन्होंने कि राज्य के स्वरूप का वास्तविक रूप में व्यवस्थित रूप में सावयव सिद्धांत दिया है। अर्थात इन्होंने राज्य की तुलना जीवित प्राणी से की है और व्यवस्थित रूप में सिद्धांत दिया है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लेते हैं आज जॉन लॉक समझा दिया है, एडम स्मिथ भी समझा दिया है, आज हम ले रहे हैं जेरेमी बेंथम, इसका तीसरा। ठीक है, मैंने लिखा है बेंथम के विचार। सबसे पहले तो आपको ध्यान में रखना होगा कि जेरेमी बेंथम वास्तविक रूप में उपयोगितावाद के जनक कहलाते हैं या उपयोगितावाद के प्रमुख प्रवर्तक हैं। वैसे भी आप ध्यान रखेंगे यहाँ कि उपयोगितावाद के जो जनक हैं वो कौन है बेटा? जेरेमी बेंथम, जिनका कि 1748 में जन्म होता है, 1832 में मृत्यु हो जाती है। ये कहाँ के हैं? इंग्लैंड के, ये भी ध्यान रखना है आपको। इसके बाद में आगे मैंने लिखा है कि जॉन लॉक के प्राकृतिक अधिकारों के काल्पनिक सिद्धांत का खंडन और उपयोगितावाद के अनुभव मूलक आधार पर उदारवादी व्यक्तिवादी दृष्टिकोण की पुष्टि की है। मतलब जेरेमी बेंथम एक ऐसे विचारक है जिन्होंने कि जॉन लॉक, जॉन लॉक जो कि यहाँ उदारवाद के जनक हैं, जॉन लॉक जो कि उदारवाद के जनक हैं, इन्होंने जॉन लॉक के जो प्राकृतिक अधिकारों के काल्पनिक सिद्धांत का खंडन किया है। मतलब जॉन लॉक ने जो तीन प्राकृतिक अधिकारों की बात की है कि भी बच्चे को जन्म के साथ तीन अधिकार मिल जाते हैं, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार। तीन अधिकार की बात करते हैं ना जॉन लॉक, वैसे उदारवाद के जनक कहलाते हैं, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार। तो जेरेमी बेंथम ने जॉन लॉक के प्राकृतिक अधिकारों के काल्पनिक सिद्धांत का खंडन कर दिया, उसको अस्वीकार कर दिया, उसको स्वीकार नहीं किया और उपयोगितावाद के अनुभव मूलक आधार पर उदारवादी व्यक्तिवादी दृष्टिकोण की पुष्टि की। मतलब इन्होंने उपयोगितावाद के अनुभव मूलक आधार पर उदारवादी व्यक्तिवादी दृष्टिकोण की पुष्टि की, क्योंकि उन्होंने कहा कि सरकार के द्वारा केवल वो ही कानून बनाए जाने चाहिए जिससे अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति हो। इनका जो आधार वाक्य मूल सूत्र है वो यही है, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। मतलब सरकार के द्वारा वही कानून बनाए जाएं जिससे अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति हो। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब जेरेमी बेंथम ने जो अपने उदारवादी व्यक्तिवादी विचार प्रस्तुत किए हैं उनको हम वन टू थ्री तीन बिंदु के आधार पर समझेंगे। नंबर एक, उपयोगिता की संकल्पना। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ ये समझना है कि उपयोगिता की संकल्पना क्या है। बेटा ध्यान दें, जेरेमी बेंथम ने तर्क दिया है कि पूर्ण अधिकार और पूर्ण प्रभुसत्ता और पूर्ण न्याय जैसी संकल्पनाएं सामाजिक जीवन के यथार्थ से मेल नहीं खाती। मानव जीवन के मामलों में केवल एक ही पूर्ण मानदंड लागू होता है, पूर्ण इष्ट सिद्धि। अतः सार्वजनिक नीति को एक ही या सार्वजनिक नीति को एक ही कसौटी पर कसना चाहिए, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। अब इसमें कंप्लीट बात आ जाती है। अब मैं समझाऊंगा इसको, एक एक बात को ध्यान दें। उपयोगिता की संकल्पना मतलब यहाँ जेरेमी बेंथम ने तर्क दिया, क्या तर्क दिया कि भाई पूर्ण अधिकार, पूर्ण प्रभुसत्ता और पूर्ण न्याय जैसी संकल्पनाएं सामाजिक जीवन के यथार्थ से मेल नहीं खाती हैं। मतलब वास्तव में समाज में पूर्ण अधिकार, पूर्ण प्रभुसत्ता और पूर्ण न्याय की स्थापना हो ही नहीं सकती है। कौन कह रहे हैं? जेरेमी बेंथम। फिर ये कह रहे हैं कि मानव जीवन के मामलों में केवल एक ही पूर्ण मानदंड लागू होता है और वह क्या है? पूर्ण इष्ट सिद्धि। नोट करेंगे, पूर्ण इष्ट सिद्धि मतलब अधिक से अधिक लोगों को अधिक से अधिक सुख की प्राप्ति हो, केवल ये जो है नियम लागू हो सकता है, बाकी पूर्ण पूर्ण न्याय की प्राप्ति नहीं हो सकती है। इसलिए इन्होंने पूर्ण इष्ट सिद्धि को पूर्ण मानदंड माना है। मतलब यहाँ फिर से शुरू करो, मानव जीवन के मामलों में। अब मानव जीवन के मामलों में इसका मतलब चाहे कोई भी क्षेत्र हो, सामाजिक क्षेत्र हो, आर्थिक क्षेत्र हो, राजनीतिक क्षेत्र हो, कोई भी तो क्षेत्र हो, मानव जीवन के मामलों में केवल एक ही पूर्ण मानदंड लागू होता है, पूर्ण इष्ट सिद्धि। अतः सार्वजनिक नीति को एक ही कसौटी पर कसना चाहिए। मतलब जब सरकार के द्वारा कोई कानून बनाया जाए तो इसकी एक ही कसौटी है और वह कसौटी क्या है? अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। मतलब सरकार के द्वारा केवल वही कानून बनाए जाए, वही नीतियां बनाई जाएं जिनसे अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति हो। ये इसका आधार वाक्य है। इसका उपयोगिता का क्या? उपयोगिता का मतलब वास्तव में जेरेमी बेंथम चूंकि उपयोगितावाद के जनक कहलाते हैं, तो उपयोगितावाद का जो मूल सूत्र है वो यही है, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। क्लियर बेटा? बाकी मैंने जेरेमी बेंथम के ऊपर काफी लेक्चर अपलोड कर रखे हैं, पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं अगर व्यापक रूप में आप बेंथम को समझना चाहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। बेंथम ने यूनानी दार्शनिक, बेटा ध्यान दें यहाँ, जेरेमी बेंथम ने यूनानी दार्शनिक एपिक्यूरस, यूनानी दार्शनिक है ये, एपिक्यूरस के विचार को दोहराया। अर्थात वास्तविक रूप में जेरेमी बेंथम से भी पहले जो ये सुख और दुख की बात हो रही है कि मनुष्य उन कार्यों को करना पसंद करता है जिससे उसको सुख की प्राप्ति होती है और जिनसे दुख की प्राप्ति होती है उन कार्यों से बचना चाहता है। तो ये सुखवाद की अवधारणा तो प्राचीन यूनान भी में मौजूद थी। अब जेरेमी बेंथम ने इसी ही सुखवाद की अवधारणा को आगे बढ़ाया है, ऐसे समझेंगे आप इसको। जैसे मैंने नोट भी किया है, बेंथम ने यूनानी दार्शनिक एपिक्यूरस के विचार को दोहराया। मतलब जेरेमी बेंथम ने इसी विचार को दोहराया, आगे बढ़ाया। कैसे? अर्थात मनुष्य को ऐसा व्यवहार करना चाहिए जिससे वह अपने सुख को बढ़ा सके और दुख से बच सके। इसको कहते हैं सुखवाद। मतलब एपिक्यूरस ने सुखवाद की संकल्पना दी थी, सुखवाद की अवधारणा दी थी। इसका मतलब यह है कि मनुष्य को ऐसा व्यवहार करना चाहिए, ऐसा कार्य करना चाहिए जिससे वह अपने सुख को तो बढ़ा सके और दुख से बच सके। मतलब मनुष्य को ऐसा व्यवहार करना चाहिए, ऐसा कार्य करना चाहिए जिससे क्या करे, वह अपने सुख को बढ़ा सके और दुख से बच सके। तो इसे कहते हैं सुखवाद की अवधारणा। अब जेरेमी बेंथम इसी को तो आगे बढ़ा रहे हैं। इनका आधार वाक्य क्या है? अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, कि सरकार केवल वही कार्य करे जिससे क्या यस ज्यादा से ज्यादा सुख की प्राप्ति हो। ध्यान दें, अब यहां स्वयं जेरेमी बेंथम कह रहे हैं, कि प्रकृति ने मनुष्यों को दो स्वामियों के अधीन रखा है। बेटा मैंने यहाँ संक्षेप में लिखा है, आप व्यापक रूप में लिखेंगे। प्रकृति ने मनुष्य को दो स्वामियों के अधीन रखा है और वो दो स्वामी है सुख और दुख। अर्थात मनुष्य को क्या करना है क्या नहीं करना है इसका निर्धारण ये दो स्वामी ही करते हैं। कौन? सुख और दुख। अर्थात मनुष्य को क्या कार्य करना है क्या कार्य नहीं करना है इसका निर्धारण कौन करते हैं? मनुष्य के दो स्वामी करते हैं। और मनुष्य के दो स्वामी कौन है? सुख और दुख। फिर से बोल रहा हूं, जेरेमी बेंथम कह रहे हैं कि प्रकृति ने मनुष्य को दो स्वामियों के अधीन रखा है और वो दो स्वामी सुख और दुख हैं, और ये सुख दुख दो स्वामी हैं, यही ये फैसला करते हैं कि मनुष्य को कौन सा कार्य करना है और कौन सा कार्य नहीं करना है। जिस कार्य से उसको सुख की प्राप्ति होगी उस कार्य को करेगा, और जिस कार्य से उसे दुख या पीड़ा की प्राप्ति होगी उस कार्य को वो नहीं करेगा। इसलिए जेरेमी बेंथम ने वास्तविक रूप में मनुष्य के दो स्वामी माने, सुख और दुख। यहां पर जेरेमी बेंथम ये बात करें। नेक्स्ट बात, अब आगे मैंने लिखा है कि जो बात सुख को बढ़ाती है और दुख को रोकती है या कम करती है उसे उपयोगिता कहा जाता है। आप मान लीजिएगा आप ये कहें कि सर ये उपयोगिता ही क्या है, तो उपयोगिता का अर्थ मैंने लिख दिया है क्या जो बात सुख को बढ़ाती है और दुख को रोकती है, कम करती है, उसे उपयोगिता कहा जाता है। फिर से बोल रहा हूं, जो बात सुख को बढ़ाती है और दुख को रोकती है या कम करती है उसे उपयोगिता कहा जाता है। ठीक है, ये उपयोगिता का अर्थ हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट बात आती है कि जो जेरेमी बेंथम है बेटा, जेरेमी बेंथम सामाजिक समझौते और सामान्य इच्छा के सिद्धांत का खंडन करते हैं। मतलब जेरेमी बेंथम ने जो सामाजिक समझौता सिद्धांत दिया था, जैसा कि हॉब्स ने भी दिया है, हम्म, जॉन लॉक ने भी दिया है और जीन जैक्स रूसो ने भी दिया है, है? और जो ये सामान्य इच्छा का सिद्धांत की बात आती है, सामान्य इच्छा का सिद्धांत जीन जैक्स रूसो ने दिया है। किसने दिया बेटा? जीन जैक्स रूसो ने दिया है। अब सामान्य इच्छा का क्या अर्थ है, इसके ऊपर मैंने अलग से लेक्चर अपलोड कर दिया है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत, वहां सामान्य इच्छा को मैंने व्यापक रूप में समझाया है। यहाँ मैं थोड़ा संकेत जरूर कर सकता हूँ, जीन जैक्स रूसो सामान्य इच्छा किसे कहते हैं। ध्यान दें, जीन जैक्स रूसो कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति की दो इच्छाएं होती हैं, एक यथार्थ इच्छा, दूसरी वास्तविक इच्छा। यथार्थ इच्छा का आधार स्वार्थ होता है, वास्तविक इच्छा का आधार परमार्थ होता है, विवेक होता है। ठीक है, और वास्तविक इच्छाओं का जो योगफल होता है वही सामान्य इच्छा होता है। मतलब प्रत्येक व्यक्ति की दो इच्छाएं होती हैं, यथार्थ इच्छा और वास्तविक इच्छा, और वास्तविक इच्छाओं का आधार विवेक होता है, तो वास्तविक इच्छाओं का योगफल जो होता है वही सामान्य इच्छा होता है। जैसे एक पुलिस अधिकारी के द्वारा किसी अपराधी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और यदि वह अपराधी एक अधिकारी को रिश्वत दे रहा है और रिश्वत लेकर के अधिकारी उस अपराधी को छोड़ देता है, तो ये यथार्थ इच्छा होगी। मगर अधिकारी ने ये निश्चय कर लिया है कि मुझे चाहे कितनी रिश्वत क्यों ना दी जाए, लेकिन मैं अपराधी को नहीं छोड़ूंगा, तो ये वास्तविक इच्छा है। और समाज में ऐसी जितनी भी वास्तविक इच्छाएं होती हैं उन सभी वास्तविक इच्छाओं का योग फल ही सामान्य इच्छा कहलाता है। यस बेटा, बाकी सामान्य इच्छा के ऊपर मैंने अलग से लेक्चर अपलोड कर दिया, चूंकि हमें तो यहाँ उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य को समझना है, जेरेमी बेंथम के विचारों को। ध्यान दें, सामाजिक समझौता और सामान्य इच्छा के सिद्धांत का जो है इन्होंने खंडन किया है। किसने? जेरेमी बेंथम ने। और जेरेमी बेंथम ने तर्क दिया, तर्क दिया कि समुदाय का हित उसके पृथक पृथक सदस्यों के हितों का जोड़ होता है। मतलब इनका कहना है कि समुदाय का जो हित होता है वह उसके पृथक पृथक सदस्यों के हितों का क्या होता है, जोड़ होता है। इसीलिए जेरेमी बेंथम वास्तविक रूप में कार्यवाही का जो मूल्यांकन करते हैं कि कौन सा कार्य व्यक्ति करे या ना करे, या सरकार कौन सा कानून बनाए या ना बनाए, तो इसके लिए इन्होंने कार्यवाही का मूल्यांकन का एक तरीका दिया है। और वह तरीका ये दिया है कि सुख और दुख को एक तराजू में तोलें। अब मान लीजिएगा जब सुख और दुख को तराजू में तोला जा रहा है तो यहाँ पर यदि सुख का पलड़ा भारी है तो उस कार्य को किया जाए, और यदि दुख का पलड़ा क्या दुख का पलड़ा भारी है तो उस कार्य को जो है नहीं किया जाना चाहिए। मतलब वास्तविक रूप में यहाँ सबसे पहले ये देखना है कि सुख और दुख को हम यदि उनका टोटल करके कि भाई सुख की मात्रा कितनी, दुख की मात्रा कितनी है। अब मान लीजिएगा सुख की बात आती है तो यहाँ एक तराजू ले लिया हमने, मान लीजिएगा ये सुख और दुख हो गए। अब मान लीजिएगा ये सुख है, अब सुख का पलड़ा भारी है और दुख का पलड़ा हल्का है तो इस कार्य को करना चाहिए। और मान लीजिएगा दुख का पलड़ा भारी है, सुख का हल्का है, तो ऐसी स्थिति में ये निश्चित है कि फिर इस कार्य को नहीं किया जाना चाहिए। मतलब मूल बात यहाँ ये है कि अगर शेष दुख रहता है, माइनस शेषफल दुख आता है, तो फिर उस कार्य को नहीं किया जाए, और शेष फल में सुख आता है तो उस कार्य को किया जाना चाहिए। ये मतलब जो है जेरेमी बेंथम कार्यवाही का मूल्यांकन करते मैंने यहाँ लिखा पलड़ा, मतलब तराजू में इनको तोले सुख और दुख को। इन्होंने सुख दुख मापक यंत्र भी दिया है। मैं आपको पहले कह चुका हूँ कि जेरेमी बेंथम के ऊपर मैंने कितने लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत। ठीक है बेटा, क्योंकि यहाँ तो हमें केवल उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य को समझना है और ये भी इस रूप में समझना है कि भाई वास्तव में जेरेमी बेंथम के ऐसे कौन से विचार हैं जिन्होंने कि हस्तक्षेप की नीति और व्यक्तिवाद का समर्थन किया है। तो डेफिनेटली समर्थन कर रहे हैं, क्योंकि ये भी राज्य को एक साधन ही मानते हैं। किसका साधन? अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख की प्राप्ति का साधन मानते हैं राज्य को। तो ये तो राज्य को साधन मान रहे हैं जबकि व्यक्ति को साध्य मान रहे हैं। तो डेफिनेटली जेरेमी बेंथम के विचार उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य के समर्थक हैं। यस, आगे बढ़ते हैं। बेंथम ने सुखों में गुणात्मक अंतर का खंडन किया और केवल परिमाणात्मक अंतर को मान्यता दी। बस इतना ही ध्यान रखेंगे यहाँ, बाकी ये गुणात्मक परिमाणात्मक अंतर क्या होता है इसके ऊपर आप जो है जेरेमी बेंथम प्ले लिस्ट में देखेंगे पश्चिमी राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत, वहाँ व्यापक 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 व्याख्या कर दी मैंने। क्या व्यापक व्याख्या कर दी है? यहाँ तो केवल इतना ही नोट करेंगे, बेंथम ने सुखों में गुणात्मक आधार का खंडन किया और केवल परिमाणात्मक अंतर को मान्यता दी है। बस इसी से संबंधित एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। अब इसके बाद में पहला जो इसका विचार है उपयोगिता की संकल्पना, ये यहाँ तक समाप्त होगी। उसके बाद में दूसरा है विधि निर्माण के सिद्धांत, अर्थात जेरेमी बेंथम ने वास्तविक रूप में विधि निर्माण के सिद्धांत दिए हैं कि सरकार विधि निर्माण या कानून निर्माण किस सिद्धांत के आधार पर करे। तो जेरेमी बेंथम ने वास्तविक रूप में यहाँ विधि निर्माण का ये सिद्धांत दिया है। क्या सिद्धांत दिया है? अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, मतलब सरकार केवल वही कानून बनाए जिससे अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति हो, ये इसका मूल आधार है। और इसी के साथ में जेरेमी बेंथम ने वास्तविक रूप में समानता के ऊपर बल दिया है। क्यों दिया है? क्योंकि इनका स्पष्ट रूप में कहना है कि अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति हो, इसमें एक व्यक्ति को एक इकाई माना जाएगा, इसलिए यहाँ पर उन व्यक्तियों की समानता को स्वीकार कर रहा है। तो विधि निर्माण के सिद्धांत की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर विधि निर्माण का जो सिद्धांत होगा वह होगा अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति जिस विधि से हो रही हो वो विधि पारित की जानी चाहिए, बनाई जानी चाहिए। इसके बाद में इसका तीसरा जो विचार है वह है सरकार का कार्य। मतलब जेरेमी बेंथम सरकार के कार्यों के ऊपर भी अपने विचार दे रहे हैं और सरकार के कार्यों के ऊपर जो अपने विचार दे रहे हैं वो उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत के ही समर्थक हैं। कैसे? जैसे जेरेमी बेंथम अहस्तक्षेप और व्यक्तिवाद का समर्थन करते हैं, मतलब जेरेमी बेंथम ने अहस्तक्षेप और व्यक्तिवाद का समर्थन किया है, अर्थात इन्होंने स्पष्ट रूप में कह दिया है कि चूंकि मनुष्य एक विवेकशील प्राणी है और विवेकशील प्राणी है तो फिर ऐसी स्थिति के अंतर्गत उनके कार्यों के अंतर्गत अनावश्यक रूप में हस्तक्षेप नहीं किया जाए। मतलब जेरेमी बेंथम का कहना है कि आर्थिक गतिविधियों में राज्य कम से कम हस्तक्षेप करे, ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करे। और इसी के साथ में इन्होंने व्यक्तिवाद का भी समर्थन किया है। क्यों? क्योंकि इन्होंने वास्तविक रूप में स्पष्ट रूप में कह दिया है <clears throat> कि व्यक्ति अपने आप में साध्य होगा जबकि राज्य साधन होगा। अर्थात यहाँ वास्तविक रूप में व्यक्तियों ने राज्य की स्थापना केवल इसलिए की है जिससे कि अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख की प्राप्ति हो सके। फिर मैंने लिखा है आगे कि प्रत्येक व्यक्ति सर्वोत्तम निर्णायक होता है। मतलब जेरेमी बेंथम कह रहे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति सर्वोत्तम निर्णायक होता है, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति सर्वोत्तम निर्णायक इसलिए होता है कि सभी मनुष्य विवेकशील होते हैं, बुद्धिमान होते हैं। ये तो ये उदारवादी व्यक्तिवादी विचारधारा मान के चलते हैं कि सभी मनुष्य विवेकशील होते हैं, हैं तर्क बुद्धि होती है, उनमें बुद्धि होती है, विवेक होता है, तो डेफिनेटली वो जो भी निर्णय लेंगे अपने हित में लेंगे। इसलिए जेरेमी बेंथम कह रहे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति सर्वोत्तम निर्णायक होता है और जब वह सर्वोत्तम निर्णायक होता है तो अपने हित में निर्णय लेगा। अब जब अपने हित में लेगा निर्णय तो ऐसी स्थिति में ऐसे कानून बनाना जो लोगों के स्वतंत्र गतिविधियों के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर करे। मतलब यहाँ सरकार के द्वारा जो कार्य किया जाए वह कार्य तो इस रूप में किया जाए, किस रूप में किया जाए की आर्थिक गतिविधियों में कम से कम हस्तक्षेप करे। और इसके बाद में सरकार के द्वारा यह भी कार्य किया जाए कि सरकार ऐसे कानून बनाए जो लोगों के स्वतंत्र गतिविधियों के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर करे। मतलब यहाँ सरकार के द्वारा उन कार्यों को किया जाना चाहिए, सरकार के द्वारा उन कार्यों को किया जाना चाहिए जो लोगों के स्वतंत्र गतिविधियों के मार्ग में, स्वतंत्र गतिविधियों के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर कर सकें। सरकार के द्वारा केवल वो कार्य किए जाएं जिससे कि उन बाधाओं को दूर किया जा सके और व्यक्ति के कल्याण में कोई बाधा खड़ी ना हो। केवल ये बातें सरकार को ध्यान में रखनी चाहिए। तो आप जेरेमी बेंथम के जो तीन बिंदु के आधार पर मैंने आपको ये समझाया है, तो इन विचारों का, जेरेमी बेंथम के इन विचारों का ये निष्कर्ष निकलता है कि जेरेमी बेंथम के विचारों के अंतर्गत उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत मौजूद है, उदारवादी व्यक्तिवादी विचार मौजूद हैं। इसलिए उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत के जो जेरेमी बेंथम हैं वो भी प्रमुख प्रवर्तक या समर्थक हैं। ये हो गया आपका उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य का तीसरा पार्ट। इसके बाद में कल हम लेंगे हर्बर्ट स्पेंसर, उदारवादी व्यक्तिवादी, क्या उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य या सिद्धांत का चौथा पार्ट लेंगे, जिसमें हम कल बात करेंगे हर्बर्ट स्पेंसर की। तो मुझे विश्वास है आप उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत को <clears throat> इन चारों समर्थों के आधार पर ठीक से समझ सकेंगे। इसलिए मैंने इन चारों के ऊपर अलग-अलग से लेक्चर अपलोड किया है, जिससे कि मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों को उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत को समझने में दिक्कत ना हो। अर्थात राज्य के स्वरूप का जो पांचवा सिद्धांत है उदारवादी व्यक्तिवादी सिद्धांत, इसको आप बेहतर तरीके से समझ सकें, इसलिए मैंने इसके ऊपर तीन लेक्चर तो अपलोड कर दिए हैं और कल इसका चौथा होगा जिसमें हम हर्बर्ट स्पेंसर के विचारों की चर्चा करेंगे। इसी के साथ में उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य की कल हम समालोचना की चर्चा भी करेंगे, क्योंकि इसको समाप्त हमें करना है कल। ठीक है बेटा, तो मुझे पूरा विश्वास है आप राज्य के स्वरूप का उदारवादी व्यक्तिवादी परिप्रेक्ष्य या सिद्धांत या दृष्टिकोण बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। Yes, okay, thank you very much, thank you very much.